आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल NAVNEETTALKS में। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे NCERT class 7 की हिंदी की पाठ्य पुस्तक जिसका नाम है vasant bhag-2, और इस पुस्तक का सातवां पाठ है papa kho gaye। यह पाठ एक नाटक के रूप में है और इस पाठ को लिखा है विजय तेंदुलकर जी ने। तो बच्चों आइए देखते हैं आखिर किसके papa kho gaye, कहाँ खो गए, कैसे खो गए। इन सारे प्रश्नों का जवाब हमें इस पाठ को पढ़ने पर मिलेगा। तो सबसे पहले पाठ से जुड़ी कुछ बातें कर लेते हैं। पाठ 7 papa kho gaye, पाठ से संबंधित बातें। बच्चों, विजय तेंदुलकर जी द्वारा लिखा गया यह पाठ papa kho gaye एक नाटक के रूप में है। इस नाटक के पात्र हैं फुटपाथ पर खड़ा एक बिजली का खंभा, एक पेड़, एक लेटर बॉक्स और दीवार पर लगा एक पोस्टर जिस पर नृत्य की मुद्रा में एक औरत की आकृति बनी हुई है। कहानी के सभी पात्र निर्जीव हैं। दिन के समय यह सभी निर्जीव वस्तुओं की तरह खड़े रहते हैं, लेकिन रात होते ही ऐसा लगता है कि इनमें जान आ जाती है और यह एक दूसरे से बातें करने लगते हैं। इस कहानी में सजीव पात्र भी हैं, जैसे कि एक आदमी जो बच्चे उठाने का काम करता है, एक कौवा और एक छोटी सी बच्ची जिसे वह आदमी उठाना चाहता है। निर्जीव पात्रों में मनुष्यों की तरह भावनाएं देखी जा सकती हैं, जैसे कि करुणा, ममता, प्रेम आदि। तो आइए देखते हैं इस नाटक के माध्यम से लेखक हमें क्या बताना चाह रहे हैं। तो बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि यह जो पाठ है एक नाटक के रूप में है और इसमें जो पात्र हैं वो निर्जीव भी हैं और सजीव भी हैं। लेकिन जो निर्जीव पात्र हैं जैसे कि, अ, बिजली का खंभा, लेटर बॉक्स और पेड़, ये सभी मनुष्यों की तरह ही बातें कर सकते हैं और वो एक दूसरे से रात के समय में ही बातें करते हैं। दिन के समय ये बिल्कुल चुपचाप खड़े रहते हैं। और यहाँ पे जो सजीव पात्र हैं वो हैं एक दुष्ट आदमी जो एक छोटी सी बच्ची को उसके घर से चुपके से उठा लेता है, और तीसरा है एक कौवा। तो आइए देखते हैं आखिर इस नाटक में विजय तेंदुलकर जी हमें क्या बता रहे हैं। पेज 42 का भावार्थ कुछ इस तरह से है। यह नाटक कुछ इस तरह से शुरू होता है कि रात का समय है, समुद्र के सामने फुटपाथ पर एक बिजली का खंभा, एक पेड़ और एक लेटर बॉक्स दिखाई दे रहे हैं। वहीं पास की दीवार पर एक पोस्टर में एक लड़की का चित्र भी बना हुआ है जो कि नृत्य की मुद्रा में खड़ी है। समुद्र की ओर से ठंडी हवा बह रही है और दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज आ रही है। तो बच्चों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस नाटक का जो पहला दृश्य है वह रात के समय का दृश्य है। रात के समय चारों तरफ बिल्कुल सुनसान है, बस एक बिजली का खंभा, एक लेटर बॉक्स और एक पेड़ हमें रास्ते पे नजर आ रहा है।
वहीं पर एक दीवार पर पोस्टर भी लगा हुआ है जिसमें कि एक नृत्य की मुद्रा में एक लड़की का चित्र बना हुआ है। पास ही कहीं समुद्र भी है और समुद्र की तरफ से ठंडी हवा बह रही है। दूर कहीं कुत्तों के भौंकने की आवाज भी आ रही है। तो आइए देखते हैं इस नाटक की शुरुआत कैसे होती है। पेज 42 का भावार्थ इस तरह से है। खंभा और पेड़ आपस में बातें कर रहे हैं। खंभा कह रहा है कि आजकल रात इतनी लंबी है कि बीतने का नाम ही नहीं लेती। दिन तो किसी तरह बीत जाता है लेकिन रात बहुत मुश्किल से कटती है। तभी पेड़ कहता है, सच में रात को बड़ी बोरियत लगती है। खंभा कहता है, बरसात की रातों से तो यह रात बहुत अच्छी है, क्योंकि जब बारिश का मौसम होता है तो रात भर हमें बारिश और तेज़ हवा में भीगते हुए और इस बल्ब को पकड़े खड़े रहना पड़ता है। तो बच्चों, ये बहुत ही आश्चर्य करने वाली बात है कि यहाँ पर खंभा और पेड़ आपस में मनुष्यों की तरह बातें कर रहे हैं। और ये क्या बातें कर रहे हैं? खंभा रात के बारे में कह रहा है कि रात इतनी लंबी होती है कि बिताए नहीं बीत रही है। पेड़ जो है वो उसकी बात से पूरी तरह सहमत है। तभी ये दोनों बारिश के दिनों की भी बातें करते हैं कि बारिश के दिनों में जब लगातार बारिश और ठंडी हवाएं चलती हैं तो उस समय किस तरह से खंभे को एक बल्ब को पकड़े पकड़े और भीगते हुए रात भर खड़ा होना पड़ता है। उन रातों से ये रात तो बहुत अच्छी है। तो आइए देखते हैं आगे ये क्या बात कर रहे हैं। पेज 43 का भावार्थ। अपना अनुभव बताते हुए पेड़ कहता है कि बारिश के दिनों में एक रात आसमान से गड़गड़ाती हुई बिजली मुझ पर गिर पड़ी थी। उस घटना को याद कर आज भी मैं डर जाता हूँ। मेरे ऊपर जहाँ बिजली गिरी थी वहाँ एक गहरा गड्ढा बन गया था। आज भी जब बारिश होती है तो मुझे वह घटना याद आ जाती है। पेड़ की बात सुनकर खंभा कहता है कि मैं लोहे का बना हूँ, इसीलिए मुझ पर बारिश, ठंड, धूप किसी चीज़ का असर नहीं होता और ना ही मैं कभी बीमार पड़ता हूँ। फिर वह कहता है कि कितना समय बीत गया लेकिन मैं दिन रात बस इसी तरह खड़ा हूँ। ऐसा जीवन भी कोई जीवन है? तो बच्चों, दोनों आपस में बातें कर रहे हैं और उतने में पेड़ अपने पिछले अनुभव के बारे में बताते हुए कहता है, एक बार मुझ पर एक गड़गड़ाती हुई बिजली गिर पड़ी थी और उस बिजली के कारण मेरे ऊपर एक गड्ढा भी हो गया था और वो रात आज भी जब मैं याद करता हूँ तो मैं बहुत डर जाता हूँ। खंभा कहता है कि मेरा शरीर लोहे का बना है और यही कारण है कि मुझ पर ना तो बारिश का असर होता है, ना ठंड का असर होता है और ना ही धूप का असर होता है। मैं कभी बीमार भी नहीं पड़ता, लेकिन दिन रात इसी तरह जब मैं खड़ा रहता हूँ तो मुझे अपना जीवन बिल्कुल बेकार लगता है। तो आइए देखते हैं आगे ये दोनों क्या बातें कर रहे हैं। पेज 43, 44 का भावार्थ इस तरह से है।
खंभे की बात सुनकर पेड़ कहता है, मेरे ऊपर लगे यह पत्ते मुझे सर्दी, बारिश और धूप से बचाते हैं, लेकिन मैं तुमसे बहुत पहले से यहाँ खड़ा हूँ। यहीं मेरा जन्म हुआ। उस समय सब कुछ बिल्कुल अलग था। उस समय ना तो सामने दिखने वाले ऊंचे ऊंचे घर थे, ना सड़क थी और ना ही यहाँ सिनेमा का पोस्टर था। उस समय सिर्फ यह समुद्र ही यहाँ पर था। उस समय मैं बहुत अकेलापन महसूस करता था। अब यहाँ पर दोनों मिलकर अपनी पुरानी बातों को याद कर रहे हैं और खंभे की बात सुनकर पेड़ कहता है कि मुझे भी मेरे जो पत्ते हैं वो मुझे बारिश और धूप से बचाते हैं और तुमसे बहुत पहले मैं यहाँ पर आया था। मेरा तो यहीं पर इसी स्थान पर जन्म भी हुआ है और जब मैं यहाँ पर जन्मा था उस समय यहाँ आसपास का जो नज़ारा है वो बिल्कुल अलग था। ना तो सामने दिखने वाले ऊंचे ऊंचे मकान थे, ना ही सड़कें थी और ना ही ये जो सिनेमा का पोस्टर अभी लगा हुआ है वो यहाँ पर था। यहाँ पर सिर्फ मैं खड़ा था और सामने यह समुद्र था। उस समय मैं अपने आप को यहाँ पर बहुत ही अकेला पाता था और मुझे बहुत अकेलापन महसूस होता था। आइए देखते हैं इस नाटक में पेड़ और खंभा और क्या बातें कर रहे हैं। पेज 44 का भावार्थ। खंभे से बात करते हुए पेड़ फिर कहता है, कुछ दिनों बाद जब तुम्हें यहाँ लाकर खड़ा किया गया तो मैं बहुत खुश था कि चलो एक साथी मिला, लेकिन शुरू शुरू में बहुत कोशिश करने पर भी तुम मुझसे बातें नहीं करते थे। तुम्हारा यह स्वभाव देखकर मैंने भी तुमसे बात ना करने का फैसला कर लिया था। मेरा भी स्वभाव कुछ ऐसा ही है, इसीलिए मैंने तुम्हें कभी आवाज़ भी नहीं लगाई। पेड़ पुरानी बातों को याद करते हुए फिर से एक बार कहता है कि जब तुम्हें पहली बार यहाँ लाया गया और तुम्हें यहाँ सामने खड़ा किया गया, मैं तुम्हें देखकर सचमुच बहुत खुश था। मुझे लग रहा था कि चलो मुझे एक साथी मिल गया, लेकिन तुम्हारा जो रूखा व्यवहार था और जो तुम्हारा घमंड था उसे देखकर मैंने फैसला किया कि मैं तुमसे बात नहीं करूँगा और इसीलिए मैंने तुम्हें कभी ना तो पुकारा और ना ही तुमसे कभी बात करने की कोशिश की। तो आइए देखते हैं आखिर पेड़ और खंभे में बातचीत कैसे शुरू हुई। पेज 44 का भावार्थ इस तरह से है। पुरानी बातों को याद करके अब खंभा कहता है कि हाँ, यह सब मुझे याद है और एक दिन जब आंधी, पानी और तूफान में मैं बिल्कुल तुम्हारे ऊपर गिर पड़ा था तब तुमने मुझे संभाल लिया था। मेरे गिरने के कारण तुम भी काफ़ी जख्मी हो गए थे। उस घटना के बाद मेरा घमंड भी खत्म हो गया था और हम अच्छे दोस्त बन गए थे। पेड़ भी यह सारी पुरानी बातें याद करता है और वह कहता है कि उस दिन की तरह आज भी बहुत तेज हवा चल रही है। अब यहाँ पर पुरानी बातें याद करने की बारी अब खंभे की थी। खंभा कहता है कि हाँ, मैं घमंड से भरा हुआ था, लेकिन मेरा घमंड उस दिन चूर चूर हो गया जबकि मैं आंधी और पानी की वजह से बिल्कुल तुम्हारे ऊपर गिर पड़ा था और तुमने मुझे एक सच्चे दोस्त की तरह संभाल लिया था। तुम्हारे इस व्यवहार के कारण मेरे मन का सारा घमंड जाता रहा और हम उस दिन से अच्छे दोस्त बन गए। पेड़ भी खंभे की हाँ में हाँ मिलाता है और वह आगे बोलता है कि देखो, जिस तरह का मौसम उस दिन था, आज भी उसी तरह से बहुत तेज हवाएं चल रही हैं। तो आइए बच्चों देखते हैं आगे इस नाटक में क्या होता है। पेज 44-45 का भावार्थ इस तरह से है। खंभा और पेड़ दोनों चुप हो गए। अब केवल कुत्तों के भौंकने की आवाज सुनाई दे रही थी। पोस्टर पर बनी औरत के पैर के घुंघरू भी रह रहकर बज उठते थे। लेटर बॉक्स रह रहकर कुछ भजन गुनगुनाता रहता। लेटर बॉक्स की आवाज़ से वहां सोया हुआ एक काला कौवा झुंझला उठता था, क्योंकि बार बार उसकी नींद खराब हो रही थी। अतः लेटर बॉक्स अपना समय बिताने के लिए अपने अंदर पड़ी चिट्ठियां निकालकर पढ़ने लगा। अब यहाँ पर इतनी सारी बातें करने के बाद खंभा और पेड़ जो थे वो दोनों चुप हो गए। अब वहाँ का जो माहौल था वो बिल्कुल शांत था, लेकिन बीच-बीच में कुत्तों के भौंकने की आवाज़ सुनाई दे रही थी और कभी-कभी पोस्टर में जो लड़की बनी हुई थी उसके घुंघरू भी बज उठते थे। लेटर बॉक्स भी अपना समय बिताने के लिए कुछ न कुछ भजन गुनगुनाता रहता, लेकिन उसका यह भजन गुनगुनाना वहाँ सोए हुए कौवे को बिल्कुल पसंद नहीं आता, क्योंकि लेटर बॉक्स की इस आवाज़ से कौवे की नींद खराब हो रही थी। तब लेटर बॉक्स ने गुनगुनाना बंद कर दिया और अपने अंदर जो चिट्ठियां पड़ी हुई थी उसे निकालकर वो पढ़ने लगा। तो आइए देखते हैं। लेटर बॉक्स एक चिट्ठी निकालकर पढ़ता है जिसमें एक हेडमास्टर अपने एक छात्र की शिकायत उसके पिता से करते हुए पत्र लिखते हैं कि उनका पुत्र पढ़ाई में बिल्कुल ध्यान नहीं दे रहा है, वह कक्षा से गायब रहकर बस खेलता रहता है और इसीलिए उन्हें हेडमास्टर जी से आकर स्कूल में मिलना होगा। इस पत्र को पढ़कर लेटर बॉक्स कहता है कि आजकल के ये बच्चे ऐसे ही हैं, अगर मैं हेडमास्टर की जगह होता तो इस बच्चे के होश ठिकाने लगा देता। तो यहाँ पर लेटर बॉक्स जो पहली चिट्ठी निकाल कर पढ़ता है वो एक हेडमास्टर द्वारा अपने स्कूल में पढ़ने वाले एक छात्र के पिता को लिखी गई चिट्ठी थी, जिसमें वो उस बच्चे की शिकायत करते हुए लिखते हैं कि आपका बेटा यहाँ स्कूल में बिल्कुल पढ़ाई लिखाई नहीं कर रहा और इसी सिलसिले में आपको आकर मुझसे मिलना होगा। लेटर बॉक्स यह पत्र पढ़कर गुस्से में आ जाता है और वह कहता है कि आजकल के बच्चे इसी तरह के हैं, अगर मैं इस हेडमास्टर की जगह होता तो इस तो थोड़ी ही देर में इस बच्चे के होश ठिकाने लगा देता। तो आइए देखते हैं इस कहानी के जो निर्जीव पात्र हैं वो आगे क्या कर रहे हैं।
पेज 45, 46 का भावार्थ कुछ इस तरह से है। खंभा लेटर बॉक्स को लाल ताऊ कहकर पुकारते हुए कहता है कि आज तुमने किस किस की चिट्ठियां चोरी से पढ़ी। खंभे की बात सुनकर लेटर बॉक्स कहता है, सभी चिट्ठियां तो मेरे पास हैं, तो इसमें चोरी करने जैसी क्या बात है। अब पेड़ कहता है कि चिट्ठियां तुम्हारे पास होने का यह मतलब नहीं है कि तुम सबकी चिट्ठियां फाड़ फाड़ कर पढ़ते रहो। यदि यह बात पोस्टमैन को पता चल जाए तो क्या होगा। लेटर बॉक्स कहता है, मुझे उसका कोई डर नहीं है, पोस्टमैन तो आता है और जल्दी जल्दी चिट्ठियां निकाल कर चला जाता है। यदि उसे दिन भर यहाँ खड़ा रहना पड़े तब उसे पता चलेगा। यदि मैंने मन बहलाने के लिए दो चार चिट्ठियां पढ़ भी ली तो इससे क्या फर्क पड़ता है। तो यहाँ पर लेटर बॉक्स को चिट्ठियां पढ़ते देख वहां पर जो खंबा है वो उसे लाल ताऊ कहकर पुकारता है, क्योंकि बच्चों जैसा कि आप जानते हैं लेटर बॉक्स का जो रंग होता है वो लाल रंग का होता है, तो इसीलिए खंबा उसे लाल ताऊ कहकर पुकारता है और उससे कहता है कि तुम्हें इस तरह से अपने अंदर पड़ी चिट्ठियां चोरी से नहीं पढ़नी चाहिए। पर लेटर बॉक्स कहता है कि इसमें कोई बुराई नहीं है। और फिर लेटर बॉक्स यह भी कहता है कि अगर यह बात पोस्टमैन को पता भी चल जाए तो मुझे इसका भी कोई डर नहीं है, क्योंकि पोस्टमैन तो बस यहाँ पर जल्दी जल्दी आता है, मेरे अंदर से सारी चिट्ठियाँ निकालता है और चला जाता है। मैं यहाँ किस तरह से दिन भर खड़ा रहता हूँ यह तो मुझे ही पता है। तो आइए बच्चों आगे देखते हैं इस नाटक में और क्या-क्या घटनाएं घट रही हैं। पेज 46 का भावार्थ। लेटर बॉक्स की यह बात सुनकर पेड़ कहता है कि किसी की निजी चिट्ठी तुम्हें नहीं पढ़नी चाहिए, यह चिट्ठी जिसकी है उसे ही इन्हें पढ़ने दो। पेड़ की बात सुनकर लेटर बॉक्स कहता है कि मैं किसी की चिट्ठियां अपने पास नहीं रखता, जिसकी चिट्ठी होती है वह उसे मिल जाती है। चिट्ठी में लिखी गुप्त बातें भी मैं किसी से नहीं कहता। मुझ में इतने सारे गुण हैं, इसीलिए मुझे लगता है कि मैं सच में बहुत महत्वपूर्ण हूँ। पेड़ कहता है कि लगता है सामने से कोई आ रहा है। तभी उन्हें एक भिखारी जैसा दिखने वाला आदमी वहां आता दिखाई देता है और उसके कंधे पर एक लड़की सोई हुई दिखाई देती है। तो बच्चों यहाँ पर लेटर बॉक्स की इस चिट्ठी पढ़ने वाली हरकत को देखकर वहाँ पर जो खंभा और पेड़ हैं वो बार-बार उसे कोस रहे हैं, उसे डांट रहे हैं। उनका कहना है कि इस तरह से किसी की निजी चिट्ठी, प्राइवेट चिट्ठी पढ़ना बिल्कुल गलत है, जिसकी चिट्ठी है उसे ही इन चिट्ठियों को पढ़ना चाहिए। लेकिन लेटर बॉक्स अपनी सफाई में यह कहता है, मैं इन चिट्ठियों में लिखी हुई जो गुप्त बातें हैं वो कभी किसी से नहीं कहता, तो इसमें क्या बुराई है अगर यह चिट्ठी मैंने पढ़ भी ली तो। और आखिरकार ये चिट्ठियां जिसकी हैं उस तक तो पहुंच ही जाती हैं। अब यहाँ पर पेड़, लेटर बॉक्स और खंभे में जब ये सारी बातें हो रही थी तभी उन्हें सामने से एक भिखारी जैसा दिखने वाला आदमी नजर आता है और उस आदमी ने एक छोटी सी बच्ची को अपने कंधे पर ले रखा था। तो आइए देखते हैं आखिर यह आदमी कौन है और उस बच्ची को लेकर वो कहाँ जा रहा है।
पेज 46 का भावार्थ कुछ इस तरह से है। आदमी अपने आप से बातें करते हुए कहता है कि मैं बच्चा उठाने वाला हूँ, इस काम के अलावा दूसरा कोई काम करने की मेरी इच्छा नहीं होती। थोड़ी देर पहले ही मैंने इस लड़की को उठाया है, यह अभी गहरी नींद में सो रही है क्योंकि मैंने इसे बेहोशी की दवा दे दी है। दिन भर मुझे खाने का वक्त नहीं मिला, भूख से मेरे पेट में चूहे दौड़ रहे हैं। इस लड़की को मैं यहीं लिटा देता हूँ और अपने खाने का कुछ इंतजाम करता हूँ। इस सुनसान रात में इस वक्त यहाँ कोई नहीं आएगा। लड़की को पेड़ की ओट में लिटाकर उसके ऊपर वह अपना कोट फैला देता है और चौकन्ना होकर इधर-उधर देखते हुए खाने की खोज में निकल जाता है। तो बच्चों, वह आदमी अपने आप से बातें करते हुए कहता है कि वो खुद एक बच्चा उठाने वाला है, मतलब कि एक किडनैपर है जो बच्चों को चुपके से उठा लेता है। और वह आदमी इस तरह का काम इसलिए करता है क्योंकि इस काम के अलावा उसे दूसरा कोई काम आता ही नहीं है। फिर वह उस लड़की को देखते हुए कहता है कि यह लड़की अभी भी गहरी नींद में सो रही है क्योंकि उसे उसने बेहोश करने वाली दवाई दे रखी है। इस बच्चे उठाने वाले काम के कारण दिन भर उसे खाने का वक्त भी नहीं मिला और अब उसे जोरों से भूख लगी हुई है। वह सोचता है कि इस सुनसान जगह में रात के समय अभी कोई भी नहीं आ सकता, तो क्यों ना मैं इस लड़की को यहाँ पेड़ की ओट में लिटा दूं और अपने खाने का कुछ इंतजाम कर लूं। ऐसा सोचकर वह उस लड़की को वहां पर पेड़ के नीचे लिटा देता है और उसने जो कोट पहन रखा है उस कोट से उस लड़की को ढक देता है। उसके बाद वह इधर-उधर देखता हुआ अपने खाने का इंतजाम करने के लिए वहां से चला जाता है। तो आइए बच्चों देखते हैं आखिर इस बच्ची के साथ क्या होता है, यह लड़की कौन है, कहाँ से आई है, ये सारी बातें हम कहानी में आगे देखेंगे। पेज 48 का भावार्थ, खंभा और पेड़ आपस में बातें करते हुए कहते हैं कि यह ज़रूर कोई बुरा आदमी है। लेटर बॉक्स कहता है कि हाँ, मैंने इसे कहते सुना कि यह इस लड़की को कहीं से उठा कर लाया है। इन सब की बात सुनकर कौवा भी नींद से जाग जाता है। पेड़ कहता है कि इस छोटी सी लड़की को एक दुष्ट आदमी कहीं से उठा लाया है, हमें शोर बिल्कुल नहीं करना है, नहीं तो वह लड़की जाग जाएगी और उठकर चिल्लाने लगेगी। कौवा जो कि नींद में होता है किसी तरह अपनी आंखें खोलकर देखने लगता है। तो यहाँ पर खंभा और पेड़ जो चुपचाप उस आदमी की हरकत को देख रहे थे और उन्हें यह पता चल जाता है कि इस बच्ची को वह आदमी कहीं से उठा कर लाया है। जब खंभा और पेड़ आपस में बातें कर रहे होते हैं तो कौवा भी उनकी बातचीत की आवाज़ सुनकर जग जाता है। तभी पेड़ कहता है कि हमें शोर नहीं करना चाहिए, ऐसा ना हो कि हमारी बातचीत की आवाज़ सुनकर यह लड़की उठ जाए और उठकर रोने और चिल्लाने लगे। ये सारी बातें सुनकर कौवा भी धीरे-धीरे अपनी आंखें खोलकर इधर-उधर देखने लगता है। तो आइए बच्चों देखते हैं आखिर उस बच्ची के साथ क्या होता है। पेज 50 का भावार्थ कुछ इस तरह से है।
पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स और कौवा उस छोटी सी बच्ची को देखकर चिंतित हो जाते हैं। बच्ची बहुत ही भोली और प्यारी थी। यह सब सोचते हैं कि पता नहीं उस छोटी लड़की को वह दुष्ट आदमी कहाँ से उठाकर लाया है और पता नहीं वह इस छोटी बच्ची के साथ क्या करेगा। कौवा बोलता है कि आजकल तो इस तरह की घटनाएं होती रहती हैं, क्योंकि मैं यहाँ वहाँ उड़ता रहता हूँ, इसीलिए मैंने ऐसा होते देखा भी है। पेड़, लेटर बॉक्स, खंभा और कौवा उस छोटी सी बच्ची को उस दुष्ट आदमी से बचाने का उपाय सोचने लगते हैं। तो बच्चों, ये सारी जो निर्जीव चीज़ें हैं उनमें भी उस बच्ची के लिए दया और करुणा की भावना जाग जाती है। वह बच्ची इतनी भोली और प्यारी लग रही होती है कि वो उसके लिए चिंतित हो जाते हैं और यह सोचने लगते हैं कि पता नहीं इस बच्ची के माँ-बाप कौन होंगे और यह जो दुष्ट आदमी है वो उस बच्ची को कहाँ से उठाकर लाया होगा और आगे वह उस बच्ची को ले जाकर पता नहीं क्या करेगा। ये सारी बातें सुनकर वो बहुत परेशान हो जाते हैं और इस तरह का उपाय सोचने लगते हैं कि किस तरह से इस छोटी सी बच्ची को इस दुष्ट आदमी से बचाया जाए। तो आइए देखते हैं क्या ये निर्जीव जो चीज़ें हैं वो उस बच्ची को बचा पाते हैं। पेज 49-50 का भावार्थ। इन सबके बातचीत की आवाज़ से वह लड़की जाग जाती है। उसे लगता है जैसे वह कोई सपना देख रही हो। पेड़, खंभा, लेटर बॉक्स और कौवे को बोलते देख वह बहुत हैरान हो जाती है। कौवा सबको बिल्कुल चुप रहने का इशारा करता है। लड़की इन सब के पास जाकर उन्हें अच्छी तरह देखती है और उसे सभी निर्जीव ही नजर आते हैं। वह अपने आप से कहती है, अभी कुछ देर पहले यह बातें करने की आवाज़ कहाँ से आ रही थी? कौन बातें कर रहा था? वह तरह-तरह के सवाल पूछने लगती है, जैसे मैं कहाँ हूँ, मेरा घर कहाँ है, मेरे पापा मम्मी कहाँ हैं, यहाँ इस अंधेरे में मुझे डर लग रहा है। तो यहाँ पर कौवा, लेटर बॉक्स, खंभा और पेड़ जब आपस में बातें कर रहे होते हैं तो उनकी बातचीत की आवाज़ सुनकर लड़की जाग जाती है और जैसे ही वो इन सबको बातें करते देखती है उसे लगता है जैसे कि वो कोई सपना देख रही हो और इन्हें बातें करते देख वो बहुत हैरान भी हो जाती है। वो सबके पास जाकर उन्हें छू छू कर देखती है, लेकिन उसे तसल्ली हो जाती है कि ये तो सारी चीज़ें निर्जीव हैं, ये आखिर कैसे बातें कर सकती हैं। लेकिन फिर वह सोचने लगती है कि फिर ये बात करने की आवाज़ कहाँ से आ रही थी। तभी उसे अपने घर, अपने माता-पिता की याद आने लगती है और वह तरह-तरह के सवाल करने लगती है। रात के अंधेरे की वजह से उसे डर भी लगने लगता है। तो आइए बच्चों देखते हैं आगे इस कहानी में क्या होता है। पेज 50, 51 और 52 का भावार्थ कुछ इस तरह से है।
छोटी लड़की की घबराहट देखकर लेटर बॉक्स से रहा नहीं जाता। लेटर बॉक्स उसे बताता है कि वह सभी निर्जीव होते हुए भी बोल सकते हैं। लड़की यह जानकर बहुत खुश हो जाती है। सभी उससे उसके घर का पता पूछते हैं, पर वह छोटी लड़की उन्हें कुछ भी ठीक से बता नहीं पाती। उसे ना तो अपनी गली का नाम पता होता है और ना ही सड़क का। लेटर बॉक्स उस लड़की से घुमा फिराकर बार बार उसके सड़क या गली का पता पूछना चाहता है, लेकिन उस लड़की को सचमुच कुछ भी पता नहीं होता। तो बच्चों, यहाँ पर छोटी लड़की की घबराहट और उसे डरता हुआ देखकर लेटर बॉक्स से रहा नहीं जाता। वो आखिरकार उन्हें बता देता है कि हम निर्जीव हैं, लेकिन फिर भी हम इंसानों की तरह बोल सकते हैं। लड़की यह जानकर बहुत खुश हो जाती है और लेटर बॉक्स उस लड़की के घर का पता उससे पूछने लगता है, लेकिन वह लड़की इतनी छोटी है कि उसे अपने घर का पता ठीक से मालूम ही नहीं होता। लेटर बॉक्स तरह तरह से उस लड़की से उसके घर का पता जानने की कोशिश करता है, लेकिन लड़की कुछ भी साफ साफ बता नहीं पाती। तो बच्चों, आइए देखते हैं आखिर ये निर्जीव वस्तुएं लड़की की मदद किस तरह कर पाते हैं। पेज 52, 53, 54 का भावार्थ। धीरे धीरे सभी उससे बातें करने लगते हैं। लेटर बॉक्स कहता है कि हम इंसानों के सामने कभी भी बातें नहीं करते। जब हम अकेले होते हैं तब हम एक दूसरे से बातें करते हैं। छोटी लड़की अपने आसपास इन सब को देखकर बहुत खुश होती है और अब उसका डर भी भाग जाता है। वह ताली बजाकर खिलखिलाकर हंसती है। सभी मिलकर वहां हंसी मजाक करने लगते हैं और उस लड़की के साथ खेलने लगते हैं। पेड़ को चिंता होती है कि थोड़ी ही देर में वह दुष्ट आदमी वहां आ जाएगा और उस बच्ची को उठाकर ले जाएगा। उस दुष्ट आदमी के आने से पहले हमें कुछ करना होगा। तो यहाँ पर बच्चों, धीरे धीरे वो जो लड़की है वो सभी से घुल मिल जाती है। अब सबको बातें करते देख उसका डर भी बिल्कुल खत्म हो जाता है और वह हंसने खिलखिलाने लगती है। सभी निर्जीव वस्तुएं उससे हंसी मजाक करने लगते हैं। लेकिन पेड़ जो है वो काफ़ी चिंतित होता है, क्योंकि उसे पता है कि थोड़ी ही देर में वह जो दुष्ट आदमी है खाना खाकर वापस आ जाएगा और फिर ना जाने वो इस बच्ची को उठाकर कहाँ ले जाए। वो सोचता है कि इस उस दुष्ट आदमी के आने से पहले हमें जल्दी ही कुछ करना होगा। तो आइए देखते हैं उस दुष्ट आदमी के आने पर ये लोग क्या करते हैं। पेज 55 का भावार्थ कुछ इस तरह से है। लड़की सबके साथ खेलने और नाचने में व्यस्त हो जाती है। तभी वह दुष्ट आदमी खाना खाकर वापस आ जाता है। वह लड़की को देखने उसी पेड़ के नीचे जाता है, लेकिन उसे वहां सिर्फ अपना कोट ही नजर आता है। सभी बिल्कुल चुप हो जाते हैं।
और वह छोटी लड़की भी वहीं कहीं छुप जाती है। वह आदमी बच्ची को वहां न पाकर गुस्से में आ जाता है और उसे ढूंढने लगता है। पेड़, खंभा और लेटर बॉक्स लड़की को छिपाने का पूरा प्रयास करते हैं। अचानक कौवा भूत भूत चिल्लाने लगता है। उन सब की आवाज़ सुनकर वह आदमी डरकर वहां से भाग जाता है। तो यहाँ पर लड़की के साथ सभी खेलने में व्यस्त हो जाते हैं, लेकिन तभी सब देखते हैं कि वह दुष्ट आदमी खाना खाकर वहां वापस आ गया है और वह पेड़ के नीचे जाकर लड़की को ढूंढने लगता है, लेकिन वहां उसे सिर्फ अपना कोट नजर आता है। उसे लड़की कहीं भी नजर नहीं आती और वह दौड़ दौड़ कर इधर उधर लड़की को खोजने लगता है। यहाँ पर उस आदमी को आता देख सभी जो निर्जीव वस्तुएं हैं वो सभी चुप हो जाती हैं और लड़की भी वहीं कहीं छुप जाती है। आदमी लड़की को वहां न पाकर बहुत गुस्से में आ जाता है और उसे यहाँ वहां ढूंढने लगता है। पेड़, खंभा और लेटर बॉक्स लड़की को छिपाने की पूरी कोशिश करते हैं। अचानक कौवा उस आदमी को डराने के लिए भूत भूत चिल्लाने लगता है। जैसे ही इस तरह की आवाज़ वो आदमी सुनता है वो बहुत डर जाता है और डर कर वहां से भाग जाता है। तो आइए देखते हैं उस आदमी के वहां से जाने के बाद क्या होता है। दुष्ट आदमी को डरकर भागते देख सभी जोर जोर से हंसने लगते हैं। थोड़ी देर बाद जब वे सभी छोटी लड़की को ढूंढते हैं तो वह उन्हें कहीं भी नजर नहीं आती। उन सबको चिंता होने लगती है कि कहीं वह दुष्ट आदमी भागते भागते उस बच्ची को भी उठाकर तो नहीं ले गया। सभी घबरा जाते हैं। तभी वह छोटी बच्ची दीवार पर लगे पोस्टर पर नाचने वाली की तस्वीर के पीछे से धीरे से झांकती है और कहती है कि मैं यहाँ हूँ, मुझे पकड़ो। सभी उस लड़की की इस शरारत को देखकर हंसते हैं और कौवा उसे पकड़ने के लिए दौड़ता है। तो बच्चों, आखिरकार ये सभी निर्जीव वस्तुएं जो हैं वो उस दुष्ट आदमी को वहां से भगा देते हैं और जो छोटी बच्ची है उसकी शरारतों को देखकर ये सभी बहुत खुश होते हैं और उन्हें इस बात का भी संतोष होता है कि आखिर उन्होंने इस बच्ची को उस दुष्ट आदमी से बचा लिया। तो आइए देखते हैं अब आगे वो इस बच्ची को किस तरह से अपने माता-पिता के पास पहुंचाते हैं। पेज 59 का भावार्थ, वह छोटी लड़की खेलते कूदते इतना थक जाती है कि थोड़ी देर में वह सो जाती है। खंभा कहता है कि थोड़ी देर में ही सुबह हो जाएगी, तब यह लड़की कहाँ जाएगी, उसे तो अपने घर का पता भी मालूम नहीं है। कौवा कहता है कि हम सबको मिलकर कुछ ऐसा करना होगा जिससे कि हम इसे इसके पापा से मिलवा सकें। अचानक कौवे को एक तरकीब सूझती है। तो बच्चों, वह जो छोटी सी बच्ची है दौड़ते कूदते खेलते अब काफ़ी थक चुकी है और वो थोड़ी देर में सो जाती है। उस बच्ची के सोते ही जो बाकी की निर्जीव चीज़ें हैं वो सभी चिंता में पड़ जाती हैं। खंभा कहता है कि थोड़ी ही देर में सुबह हो जाएगी, तब हम इस लड़की को कहाँ छिपाएंगे और यह लड़की आखिर कहाँ जाएगी, इसे तो अपने घर का पता भी मालूम नहीं है। कौवा कहता है कि हमें कुछ ऐसा करना होगा जिससे कि हम इस बच्ची को इसके घर तक पहुंचा सकें। अचानक कौवे को एक उपाय सूझता है। तो बच्चों आइए देखते हैं आखिर कौवे को क्या तरकीब सूझती है। पेज 59 का भावार्थ कुछ इस तरह से है। कौवा पेड़ से कहता है कि सुबह तक वह इस लड़की के ऊपर अपनी छाया किए रहे, जिससे कि वह लड़की देर तक सोती रहेगी। और खंभे से कहता है कि वह थोड़ा झुककर पेड़ पर टिक कर खड़ा रहे। ऐसा करने से दूर से देखने पर लोगों को लगेगा कि यहाँ एक्सीडेंट हो गया है और वे पुलिस को बुला लेंगे। पुलिस यहाँ आकर उस लड़की को देखेगी और उसके घर का पता मालूम करके उसे उसके घर पहुंचा देगी। लेटर बॉक्स कहता है कि यदि इतना करने पर भी पुलिस यहाँ नहीं आई तो क्या होगा? तो बच्चों कौवा जो तरकीब सोचता है वो कुछ इस तरह से रहता है कि पेड़ अपनी पूरी छाया उस लड़की के ऊपर किए रहे ताकि वो लड़की आराम से सोती रहे। और दूसरी बात जो वो खंबे को कहता है कि उसे झुक कर पेड़ के ऊपर खड़ा होना पड़ेगा ताकि देखने वाले को ऐसा लगे कि वहाँ पर कोई एक्सीडेंट हुआ है और उसके कारण जो खंबा है वो बिल्कुल गिरने वाला है। जब लोग इसे देखने के लिए यहाँ आएंगे तो उनकी नज़र इस छोटी सी बच्ची पर ज़रूर पड़ेगी और वो तुरंत ही पुलिस को यहाँ बुला लेंगे। पुलिस के आने पर सब कुछ ठीक हो जाएगा क्योंकि पुलिस इस छोटी सी बच्ची को किसी न किसी तरह उसके घर माता-पिता के पास ज़रूर पहुँचा देगी। लेकिन इन सारी बातों को सुनने के बाद लेटर बॉक्स के मन में एक शंका आती है कि यदि इतना करने के बाद भी पुलिस यहाँ नहीं आई तब हम इस बच्ची को कैसे उसके घर पहुंचाएंगे। तो बच्चों देखते हैं इसके बाद कौवा क्या कहता है। कौवा कहता है कि मैं यहाँ जोर जोर से कांव कांव करता रहूंगा और लोगों का ध्यान इस तरफ आकर्षित करने की कोशिश करूंगा। लेटर बॉक्स फिर कहता है कि अगर इसके बाद भी कोई यहाँ नहीं आया तो हम क्या करेंगे। कौवा कहता है लाल ताऊ तुम तो पढ़े लिखे हो, इसके बाद तुम्हें ही कुछ करना होगा। लेटर बॉक्स कहता है कि मैं अपनी अच्छी गुड़िया के लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। तभी कौवा लेटर बॉक्स के कान में एक तरकीब बताता है और लेटर बॉक्स उसकी हाँ में हाँ मिलाता है। तो बच्चों यहाँ पर कौवा लेटर बॉक्स की बात सुनकर कहता है कि मैं पेड़ की ऊंची डाली पर बैठकर इतनी जोर जोर से कांव कांव करूंगा कि मेरी आवाज़ सुनकर लोग यहाँ ज़रूर आएंगे और यहाँ पर जैसे ही लोग आएंगे उनकी नज़र इस बच्ची पर ज़रूर पड़ेगी। लेकिन इसके बाद भी लेटर बॉक्स के मन में एक शंका अभी भी है कि अगर इतना कुछ करने के बाद भी यहाँ पर कोई नहीं आया तब हम इस छोटी सी बच्ची का क्या करेंगे।
तब कौवा लेटर बॉक्स से कहता है कि इतने उपाय के बाद भी अगर यहाँ कोई नहीं आया तो इसके बाद तुम्हें ही कुछ करना पड़ेगा। लेटर बॉक्स अपनी इस छोटी सी गुड़िया के लिए कुछ भी करने को तैयार हो जाता है। तभी कौवे के दिमाग में एक और उपाय आता है और वह धीरे से लेटर बॉक्स के कान में वह उपाय बता देता है और यह उपाय सुनकर लेटर बॉक्स का चेहरा भी खुशी से खिल जाता है। तो आइए देखते हैं आखिर वो कौन सा उपाय था जो कि कौवे ने लेटर बॉक्स को कहा। पेज 60 का भावार्थ कुछ इस तरह से है। सुबह होते ही सभी देखते हैं कि पेड़ झुककर लड़की पर छाया किए हुए है, लड़की गहरी नींद में है, खंभा टेढ़ा खड़ा हुआ है, कौवा कांव कांव करके सबका ध्यान उस ओर आकर्षित कर रहा है और पोस्टर पर लिखा है papa kho gaye. लेटर बॉक्स धीरे से सबसे कहता है कि यदि किसी ने इस प्यारी बच्ची के पापा को देखा हो तो उन्हें यहाँ ले आए। तो बच्चों, यही उपाय था जो कि कौवे ने लेटर बॉक्स को बताया था। जिस तरह से उसने शुरू में बताया कि पेड़ को अपनी छाया बनाए रखनी है लड़की के ऊपर ताकि वो आराम से सोती रहे। दूसरी जो उसने चीज़ बताई थी कि खंबे को थोड़ा टेढ़ा होकर पेड़ के ऊपर झुक जाना है ताकि दूर से ऐसा लगे कि वहाँ कोई एक्सीडेंट हुआ है। और तीसरी चीज़ जो थी वो वहाँ पर पोस्टर पर लिखा हुआ एक वाक्य था जहाँ पर कि लिखा हुआ था papa kho gaye. और यहाँ पर लेटर बॉक्स धीमी आवाज़ में सबसे कहे जा रहा था कि यदि किसी ने इस प्यारी सी बच्ची के पापा को देखा है तो उन्हें जल्द से जल्द खबर दी जाए और या तो उन्हें यहाँ पर बुला लिया जाए। यहाँ पर लेखक द्वारा इस कहानी के माध्यम से हमें यह शिक्षा दी जा रही है कि जो निर्जीव वस्तुएं हैं उनके मन में भी छोटे बच्चों के प्रति इतनी दया, करुणा और ममता की भावना भरी हुई है। लेकिन वहीं दूसरी ओर जो वो दुष्ट आदमी था जो इस छोटी सी प्यारी सी बच्ची को अपने घर से, अपने परिवार से दूर ले जाकर कितना बड़ा अन्याय कर रहा था। तो बच्चों, आशा है आप सबको विजय तेंदुलकर जी द्वारा नाटक के रूप में लिखा गया यह पाठ papa kho gaye का भावार्थ अच्छे से समझ में आ गया होगा। NCERT class 7 के अन्य पाठों का भावार्थ भी हम अपनी अगली वीडियो में ज़रूर देखेंगे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद।